Hey guys, welcome to Embibe Achieve CBSE class 9th and 10th. This is your mathematics expert Surabhi Gangwar और आज हम कर रहे हैं circles का लेक्चर नंबर टू। आज मैं आपको Questions कराने वाली हूँ टेंजेंट पे। लास्ट टर्म पे मैंने आपको tangents की थ्योरम कराई थी, I hope आपको बहुत अच्छे से समझ आई है। तो उन थ्योरम पे बेस्ड आज हम करेंगे क्वेश्चन, ओके? क्योंकि मैथ्स में बिना Questions के तो कुछ होता नहीं है, है ना? तो प्रैक्टिस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। और मैं दो अमेजिंग बातें आपको बता देती हूँ बेटा, अगर अभी तक आपने Embibe की ऐप डाउनलोड नहीं की है तो जल्दी से जाइए Embibe की ऐप डाउनलोड करिए। Embibe की ऐप कंप्लीटली फ्री एक्सेसिबल है टू ऑल द स्टूडेंट्स। उस ऐप पे आपके लिए खूब सारी बुक्स के सोल्यूशन, खूब सारी बुक्स एंड खूब सारा मटेरियल प्रैक्टिस के लिए, साथ साथ आप वहाँ पे टेस्ट दे सकते हैं और टेस्ट के बाद आप अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज भी कर सकते हैं। तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जाओ Embibe की ऐप डाउनलोड करो। दूसरी खास बात मैं आपको जो बताने वाली हूँ वो ये है कि अगर अभी तक आपने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो ये जो लिंक है, इस लिंक से आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो। साथ साथ आप इस कोड को भी स्कैन करके Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो आपको जो सुटेबल लगे आप उससे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। क्या फायदा होगा, आपका कोई भी सेशन मिस नहीं होगा, आपको सारे सेशंस की नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, ओके। चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। और हमने टेंजेंट की थ्योरम्स करी थी लास्ट टर्न पे, आज हम उस पर Questions करने वाले हैं, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन स्टार्ट कर देते हैं। कहता है point P is at a distance of 29 centimeter from the center of a circle of radius 20 centimeter. Find the length of the tangents drawn from P to the circle. ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बेटा। अगर आपको याद हो तो हमने थ्योरम ये पढ़ी थी कि किसी सर्कल में अगर किसी एक्सटीरियर पॉइंट से tangents ड्रॉ किए जाते हैं तो, और टेंजेंट के साथ साथ या किसी एक्सटीरियर पॉइंट से ड्रॉ करो या फिर सर्कल के किसी पॉइंट से टेंजेंट को ड्रॉ करो, तो सेंटर से जो लाइन that is radius जो उस टेंजेंट को पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे मीट करती है, ये वाला परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। दिस एंगल इज 90 डिग्री, ये परपेंडिकुलर होता है। तो अभी हमें ये पता है कि ये परपेंडिकुलर है और आपको यहाँ पे क्या-क्या इंफॉर्मेशन प्रोवाइडेड है वो हम देख लेते हैं। हमको यहाँ पे दे रखा है point P as a distance of 29 centimetre, ठीक है। अब और रेडियस दे रखी है 20 सेंटीमीटर, ठीक है। फाइंड द, uh, क्या पूछा गया है, find the length of the tangent drawn from P, that means आपको ये लेंथ निकालनी है, ठीक है, तो अब आपको लगाना है यहाँ पे कौन सा Pythagoras theorem. This is the 90, तो इसके सामने वाला होता है हाइपोटेनस। तो आपको यहाँ पे पता है कि आपका जो डी स्क्वायर है वो है x square plus R square, और यहाँ से आपको एक्स स्क्वायर निकालना है। दैट मीन्स आपका एक्स स्क्वायर बन जाएगा कितना, D square minus R square. D कितना दे रखा है 29 और आर कितना दे रखा है 20। तो आपको यहाँ पे इसको कर देना है सॉल्व। तो मैं यहाँ लगा देती हूँ A square minus B square की identity, that means 29 minus 20 and 29 plus 20। तो ये आपका बन जाएगा कितना, 9 इंटू फोर्टी नाइन, ये आपका एक्स स्क्वायर। तो आपका जो एक्स आ जाएगा वो आ जाएगा square root of 9 into forty nine. Square root of 9 is 3 and 49 is 7। आपका इसका आंसर आ जाएगा 21 centimetre. That means the length of the tangents will be 21 centimetre. तो ये आपकी लेंथ आ गई 21 सेंटीमीटर, यही आपका आंसर है। तो टेंजेंट के क्वेश्चन बेसिकली बहुत ज्यादा इजी होते हैं। आपको इस तरह के क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ पाइथागोरस थ्योरम पता होनी चाहिए, वही एप्लीकेबल होती है। आपको पता होगा कि this square is equal to this square plus this square, इनमें से दो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइडेड होगी, तीसरी वाली आपको फाइंड करनी होगी। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, इसी के साथ साथ नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस तरह का क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है। कह रहा है two concentric circles are of radii 6.5 centimetre and 2.5 centimetre, find the length of the chord of the larger circle which touches the smaller circle. तो दो कंसेंट्रिक सर्कल हैं, कंसेंट्रिक circles कौन से होते हैं, जिनका सेंटर सेम होता है। तो बड़े वाले सर्कल के लिए टेंजेंट है, सॉरी बड़े वाले सर्कल के लिए कॉर्ड है और छोटे वाले सर्कल के लिए टेंजेंट है। अब अगर मैं इस लाइन को ऐसे ज्वाइन कर दूं, एक सेकेंड, एक सेकेंड, चलो हाँ चलो देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं हम। ठीक है, तो अगर मैं क्या करूं कि इस लाइन को यहां से ज्वाइन कर दूं, ठीक है, इस लाइन को यहां से ज्वाइन कर दूं, तो ये बड़े वाले सर्कल की अगर मैं बात करूं तो बड़े वाले जो मेरे सर्कल की रेडियस दे रखी है वो कितनी दे रखी है, 6.5। तो ये आपको दे रखा है 6.5 सेंटीमीटर। ठीक है, क्योंकि ये छोटे वाले सर्कल के लिए टेंजेंट है, टच कर रहा है, तो सेंटर से जो लाइन हम इस पे ड्रॉ पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट पे ज्वाइन करेंगे वो 90 डिग्री की होगी।
परपेंडिकुलर होगी थ्योरम के अकॉर्डिंग। भाई किसी सर्कल के टेन पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट से सेंटर से, that is radius से जो हम लाइन ज्वाइन करते हैं वो उस पर परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। तो अभी मेरे को ये 6.5 दे रखा है और छोटे वाले सर्कल की रेडियस 2.5 सेंटीमीटर दे रखी है, और आपको क्या पूछा है, length of the chord of the larger circle, that means आपसे ए बी पूछा है। तो मैं क्या ले लेती हूँ, ट्रायंगल चूज कर लेती हूँ ओ ए एम, और इसमें मैं लगा देती हूँ पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम के according O A square is equals to O M square plus of A M square. अब मैं यहां से ए एम स्क्वायर निकाल दूंगी। ओ ए स्क्वायर मेरा कितना है, 6.5 स्क्वायर, ओ एम स्क्वायर मेरा कितना है, 2.5 स्क्वायर, और ए एम स्क्वायर मुझे निकालना है। तो मेरा यहां से ए एम स्क्वायर कितना आ जाएगा, 6.5 स्क्वायर माइनस 2.5 स्क्वायर, और A square minus B square की आइडेंटिटी यू कैन यूज। बेटा इस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व करना ज्यादा इजी हो जाता है, instead of doing long calculation आप इस आइडेंटिटी को यूज करो तो आपकी कैलकुलेशन बहुत इजी हो जाएगी। देखिए तो ये मेरा बन जाएगा 9 और ये मेरा बन जाएगा कितना, 4, तो मेरा जो ए एम स्क्वायर आ जाएगा वो ये, तो मेरा ए एम कितना आ जाएगा यहाँ से, square root of three into two, sorry nine into four, that means three into two, ये मेरा ए एम है। तो मेरा जो ए एम यहाँ से आएगा वो आ जाएगा 6 सेंटीमीटर। अब ए एम मेरा 6 सेंटीमीटर आ रहा है, मुझसे इस पूरी पूरे की लेंथ पूछी गई है। तो बेटा आपने अगर क्लास नाइन्थ पढ़ा हो तो क्लास नाइन्थ में एक थ्योरम पढ़ी होगी कॉर्ड के लिए कि सेंटर से कॉर्ड पे जो लाइन परपेंडिकुलर ड्रॉ की जाती है वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करती है। क्योंकि ये 90 डिग्री है, क्योंकि ये टेंजेंट है छोटे वाले सर्कल के लिए तो ये 90 होगा, क्योंकि ये 90 डिग्री है that means ये जो ओ एम लाइन है ये ए बी लाइन को बाइसेक्ट करेगी according to the chord property, ठीक है। सेंटर से लाइन जो ज्वाइन की जाती है कॉर्ड पे परपेंडिकुलर लाइन वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करती है। That means यहां से आपको पता चल जाएगा कि आपका जो ए बी होगा वो होगा 2 times of A M, that means 2 into 6, that means 12 centimetre. हो गया खत्म। इतना सा क्वेश्चन था, बहुत ही इजी, बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान, ठीक है। चलो इसी के साथ साथ हम बढ़ जाते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, in the given figure a circle inscribed in a triangle ABC touches the sides AB, BC and AC at a point D, E and F respectively. If AB is 12 centimeter, AB आपको 12 सेंटीमीटर दे रखा है बेटे, तो जो जो साइड्स दे रखी है पहले उन उन साइड्स को मेंशन कर लीजिए। AB आपको दे रखा है 12 centimetre and BC is 8 centimetre, BC आपको दे रखा है 8 centimetre, okay, and AC is 10 centimetre, AC आपको दे रखा है 10 सेंटीमीटर।
Find the length of AD, BE and CF. AD, BE and CF की लेंथ बतानी है आपको, ठीक है। चलो, तो आपको अगर याद हो, है ना, तो आपको ये चीज मैंने लास्ट टर्न पे जो सेशन लिया था circles का लेक्चर वन, उसमें बताया था कि एक्सटीरियर पॉइंट से सर्कल पे जो दो टेंजेंट बनते हैं उनकी लेंथ इक्वल होती है। That means अगर मैं बी पॉइंट ले लेती हूँ तो बी से दो दो टेंजेंट बन रहे हैं BE and BD, ये दोनों इक्वल लेंथ के होंगे। सी से जो टेंजेंट बन रहे हैं CE and CF, ये दोनों इक्वल लेंथ के होंगे। ए से जो टेंजेंट बन रहे हैं AD and AF, ये दोनों इक्वल लेंथ के होंगे। लेट सपोज इसकी लेंथ एक्स है तो ये भी एक्स होगा, टेंजेंट इक्वल लेंथ के होते हैं। अब अगर ये एक्स है बेटा तो ये EC कितना बचेगा भाई, EC आपका कितना बचेगा, EC बन जाएगा एट माइनस एक्स। क्योंकि टेंजेंट इक्वल लेंथ के होते हैं तो जो EC होगा वही CF होगा, तो आपका जो CF होगा वो भी बन जाएगा eight minus x, because tangents किसी एक्सटीरियर पॉइंट से जो टेंजेंट बनते हैं उन दोनों की लेंथ इक्वल होती है, तो ये और ये इक्वल होगा। अब ये पूरा टेन है और ये आपका बन चुका है एट माइनस एक्स, तो आपका जो ए एफ आएगा वो कितना बन जाएगा, ए एफ बन जाएगा आपका कितना, A C minus C F, that means ten minus eight plus x. जब हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये बन जाएगा कितना, two plus x, two plus x बन जाएगा, ठीक है। तो अगर ये मेरा टू प्लस एक्स बन जाएगा और ये मेरा है एट माइनस एक्स, तो ये ये भी तो इक्वल होगा इसी के, भाई ये भी तो एक्सटीरियर पॉइंट से दो टेंजेंट है, तो जो मेरा एडी होगा वो मेरा एएफ के इक्वल होगा, that means two plus x, that means two plus x, ठीक है, ये निकल के आ गया। अब जब ऐसा इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइडेड हो गई तो अब आप इस दिस प्लस दिस को ट्वेल्व से इक्वेट करा सकते हो, क्योंकि ये एक्स है और वो टू प्लस एक्स है, तो आपको ऑलरेडी पता चल जाएगा कि x plus two plus x आपका जो है वो है कितना, ए बी, और जो कि आपको ट्वेल्व दे रखा है, तो ये मेरा बन जाएगा two x is equal to ten और एक्स आ जाएगा आपका फाइव। अब जब आपका एक्स फाइव सेंटीमीटर आ गया तो आप बाकी की साइड्स तो निकाल ही सकते हो जो जो आपसे पूछी गई हैं। आपसे क्या क्या पूछा गया, आपसे एडी पूछा गया है, तो एडी आ जाएगा two plus x, that mean seven. जो आपका एडी है वो है टू प्लस एक्स, देखिए that is two plus five, that is seven. आपसे बीई पूछा गया है तो बीई आपका एक्स है, तो जो आपका बीई है वो है आपका x, that means five centimetre, ठीक है। अब क्या बचा आपका, और क्या पूछा है, सीएफ। सीएफ कौन सा है ये, तो आपका जो सीएफ है बेटा वो है एट माइनस एक्स, That means eight minus five, that means three. अब अगर आपको चेक करना है आपका आंसर सही है या नहीं सही है तो आप पुट करके देख लो। ये आपका फाइव आ रहा है, ये आपका थ्री आ रहा है, तो ये भी आपका थ्री आ जाएगा और ये कितना बन जाएगा आपका सेवन बन जाएगा, ये आपका सेवन बन जाएगा और ये आपका कितना बन रहा है अगर हम इसकी बात करते हैं तो हाँ ये आपका फाइव आ रहा था, यस बी ई आपका फाइव आ रहा था तो ये भी फाइव आ जाएगा। तो देखिए सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व हो गया, फाइव प्लस थ्री एट हो गया, सेवन प्लस थ्री टेन हो गया, ठीक है। तो ये आपकी साइड्स हैं A D B N C F. इस तरह के क्वेश्चंस को करने के लिए आप इसी तरह से करो, एक वेरिएबल अपने लिए लेट कर लो और फिर उस वेरिएबल के टर्म्स में सारी साइड्स को निकाल दो। तो हमने क्या किया, इस वेरिएबल के टर्म में ये एक्स आ गई और फिर घुमा के उसी एक्स को यूज करके ये साइड निकाल दी। इन दोनों का सम ट्वेल्व के इक्वल होगा क्योंकि ये पूरी साइड आ रही है, ठीक है। वहां से एक्स निकाल दिया और फिर जो साइड्स आपको पूछी गई थी वो निकाल दी वैल्यू पुट करके एक्स की। Clear to all of you? चलो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ साथ। In the given figure the chord A B of a larger, uh, of the larger of the two concentric circle with center O touches the smaller circle at C. दो कंसेंट्रिक circles में से जो बड़ा वाला सर्कल है उसकी, ऐसा क्वेश्चन तो अभी किया था ना, उसके लिए कॉर्ड छोटे वाले सर्कल को टच कर रही है, मतलब छोटे वाले सर्कल के लिए टेंजेंट है, बड़े सर्कल के लिए कॉर्ड है, छोटे वाले सर्कल के लिए टेंजेंट है। Prove that AC is equals to BC. अभी तो किया है पूरा क्वेश्चन, बट इस बार प्रूफ करने को पूछ दिया है। तो देखो कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को बेटा, क्योंकि ये बड़े वाले सर्कल के लिए टेंजेंट है, because A B is tangent, मैंने बड़ा वाला बोल दिया, टेंजेंट है छोटे वाले सर्कल के लिए। A B is tangent to smaller circle, smaller वाले सर्कल के लिए, तो अगर वो स्मॉलर सर्कल पे टेंजेंट है तो according to the property of the tangent, जो सेंटर से लाइन ड्रॉ की जाती है पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे, वो परपेंडिकुलर होती है। तो according to the, uh, property of the tangent आपका जो ओसी होगा वो हो जाएगा परपेंडिकुलर टू एबी, ठीक है, ठीक है, because line drawn from centre to point of contact is perpendicular. Centre से टेंजेंट के लिए, टेंजेंट के पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पर जो लाइन ज्वाइन की जाती है वो आपकी परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। अब अगर ये परपेंडिकुलर है, क्योंकि AB is chord of smaller circle, sorry मैं बार बार स्मॉलर लिख दे रही हूँ, AB is the chord of bigger circle, AB is a chord of bigger circle, क्योंकि वो बिगर वाले सर्कल के लिए कॉर्ड है, तो और and OC is perpendicular to AB, ये अभी हमने लिखा, क्योंकि OC परपेंडिकुलर भी है AB पे, तो according to the chord property वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करेगी, ठीक है। So OC will bisect chord AB, that means AC is equals to BC। यही आपको प्रूफ करना है। तो बिल्कुल एक बार इसमें टेंजेंट की प्रॉपर्टी लगी, टेंजेंट की प्रॉपर्टी से हमने बोल दिया कि वो एंगल 90 होगा, और जब ये एंगल 90 हो गया तो कॉर्ड की प्रॉपर्टी से हमने बोल दिया कि वो कॉर्ड को बाइसेक्ट करेगा। बस इतना सा काम है इसमें, ठीक है, समझ आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ साथ next question. From an external point P, tangent PA and PB are drawn to the circle with center O. If CD is the tangent to the circle at point E and PA is 14 centimeter, find the perimeter of the la-, uh, triangle PCD. ओहो, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। PCD triangle का पेरीमीटर पूछा है। ये क्वेश्चन प्रूफ करने को भी आता है, मतलब इसमें आपको साइड्स दे रखी हैं, उसमें साइड्स नहीं दी जाती, आपसे पूछ लिया जाता कि PCD triangle का जो पेरीमीटर है वो किसके इक्वल होगा, है ना, क्या होगा टेंजेंट के टर्म्स में। तो चलो मैं बता देती हूँ आपको बेटा। यहाँ पे एक बहुत खास बात देखना, जो आपका AC है बेटे, क्योंकि C पॉइंट से टेंजेंट ड्रॉ हुआ है, सबसे पहले तो यहाँ पे जो PA होगा वो PB के इक्वल होगा, आपका जो AC है वो आपका CE के इक्वल होगा, आपका जो DE है वो आपका BD के इक्वल होगा। और ये सब कैसे इक्वल हो रहे हैं? एक्सटीरियर पॉइंट से सर्कल पे जो टेंजेंट ड्रॉ किए जाते हैं दो, वो दोनों इक्वल लेंथ के होते हैं, ठीक है। तो ये इसके इक्वल होगा, ये इसके इक्वल होगा और ये इसके इक्वल होगा, ठीक है। अच्छा, अब बहुत ही स्पेशल बात मैं आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ, ठीक है। अब बहुत ध्यान से देखना, अगर मैं इसकी बात करूं, अभी मैं साइड्स को कंसीडर नहीं कर रही हूं, मैं आपको सिर्फ और सिर्फ बता रही हूं कि एक्चुअल में अगर प्रूविंग में भी आएगा ये क्वेश्चन तो आप उसको कैसे करोगे। तो आपका जो पीसी है वो कितना होगा, AP minus AC, AP minus AC, और आपका जो पीडी है वो कितना होगा, AB माइनस बीडी, ये कितना होगा, AB माइनस बीडी। आ, नहीं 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 नहीं, क्या लिख दिया मैंने, BP minus BD, BP minus BD, yes होगा। अच्छा, ये कितना है, बीडी, तो ये कितना होगा, टेंजेंट की वजह से बीडी ही तो होगा, अभी तो लिखा आपने बीडी सीई के इक्वल है, बीडी जो आपका डीई के इक्वल है और आपका जो सीई है वो आपका एसी के इक्वल है। तो अगर ये एसी है तो ये कितना होगा, ये भी होगा एसी।
अब मैं अगर इस ट्राइंगल की पेरीमीटर लिखती हूँ, अब मैं क्या करती हूँ, यहाँ पे लिखती हूँ पेरीमीटर ऑफ ट्राइंगल पीसीडी, और अगर मैं पीसीडी ट्राइंगल की पेरीमीटर लिखूँगी तो कितना आ जाएगा, देखिए AP minus AC plus AC plus BD plus BP minus BD। तो ये आपका बीडी से बीडी कैंसिल, एसी से एसी कैंसिल, आ गया एपी प्लस बीपी। क्योंकि एपी और बीपी आपस में इक्वल है, that means PA और पीपी, पीए और पीबी आपस में इक्वल है, तो आप इसको लिख सकते हो टू टाइम्स ऑफ एपी और टू टाइम्स ऑफ बीपी। दोनों में से कुछ भी हो सकता है क्योंकि एपी और बीपी दोनों tangents और दोनों इक्वल लेंथ के हैं। तो आप अगर आपसे आपको एपी की डिस्टेंस दे रखी है 14, तो इस ट्राइंगल का पेरीमीटर कितना हो जाएगा, उस टेंजेंट की लेंथ का ट्वाइस या फिर दोनों tangents की लेंथ का सम। क्योंकि दोनों इक्वल है तो टेंजेंट की लेंथ का ट्वाइस होता है। तो आपका जो यहाँ से पेरीमीटर निकल के आ जाएगा वो आ जाएगा two into fourteen, that is twenty eight centimetre. हो गया क्वेश्चन, ठीक है। और ये प्रूफ करने को भी आता है, इसको प्रूफ इसी तरह से करते हैं, मैंने इसीलिए पूरा करके दिखा दिया आपको, ठीक है। आप क्या करोगे, आप इस साइड को लिखोगे, इस साइड को लिखोगे टेंजेंट की रिस्पेक्ट में, फिर सबका पेरीमीटर करोगे, जब ऐड करोगे तो खुद ब खुद यही आ जाएगा। तो हमेशा याद रखना कि ये जो ट्रायंगल का पेरीमीटर बनता है वो twice of length of tangent होता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, In the given figure, a circle touches all the four sides of a quadrilateral ABCD, whose three sides are AB 6 centimeter, BC 7 centimeter, CD 4 centimeter. Find the length of AD. अच्छा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। देखिए आपको AB दे रखा है 6 सेंटीमीटर, आपको BC दे रखा है 7 सेंटीमीटर, आपको CD दे रखा है 4 सेंटीमीटर, आपको AD की लेंथ बतानी है। तो बहुत ही सिंपल है। देखो बेटा, अगर ये सारी साइड्स आपको दे रखी हैं तो आप वही तरीका करो। हम क्या करेंगे, इसको x बोल देंगे, तो ये मेरा कितना होगा, x होगा, ये कितना होगा, 6 माइनस एक्स होगा। पूरी साइड 6 है। जब ये 6 माइनस एक्स हो जाएगा तो क्योंकि टेंजेंट इक्वल लेंथ के होते हैं तो आपका ये जो कितना आ जाएगा, ये भी आ जाएगा 6 माइनस एक्स। अब ये इतना 6 माइनस एक्स है और पूरा 7 है, तो ये कितना आ जाएगा, 7 minus 6 minus x, that means 1 plus x.
अब अगर ये वन प्लस एक्स है तो ये कितना हो जाएगा? वन प्लस एक्स। ये पूरा फोर है और ये वन प्लस एक्स है तो ये कितना हो जाएगा? Four minus one plus x, that means three minus x. देखिए अब ये थ्री माइनस एक्स तो ये कितना होगा? थ्री माइनस एक्स, और ये कितना है? एक्स। अब आपकी ये जो साइड है ये कितनी हो जाएगी? Three minus x plus x, that means three centimetre. तो आपकी यहाँ से जो एडी आएगी वो कितनी आ जाएगी? Three minus x plus x, that means three centimetre. Simple tangent, किसी एक्सटीरियर पॉइंट से सर्कल पे जो दो टेंजेंट बनते हैं वो दोनों इक्वल लेंथ के होते हैं। तीन साइडेड आपको पता थी, तीन साइड्स आपको पता थी, आपने इसको एक्स बोला, ये पूरी सिक्स थी, जब आपने इसे एक्स बोला तो ये बन जाएगा सिक्स माइनस एक्स। ये सिक्स माइनस एक्स क्योंकि दोनों टेंजेंट है तो जितना ये उतना ही ये सिक्स माइनस एक्स। अब इतना सिक्स माइनस एक्स पूरा सेवन, तो ये कितना बन जाएगा? Seven minus six minus x, that is one plus x. अब ये अगर वन प्लस एक्स तो ये भी वन प्लस एक्स क्योंकि दोनों टेंजेंट है। ये पूरी लेंथ फोर है तो ये कितना बन जाएगा? Four minus one plus x, that means three minus x. अब जितना ये उतना ही है, that is three minus x. इतना थ्री माइनस एक्स इतना एक्स, दोनों का सम थ्री सेंटीमीटर। तो आपकी जो एडी की लेंथ आ रही है वो आ रही है थ्री सेंटीमीटर। इजी पीजी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ साथ इस तरह के क्वेश्चंस ही बनते हैं आपके इस चैप्टर से। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? In the given figure O is the centre of the two concentric circles of the radii 4 centimeter and 6 centimeter respectively. PA and PB are the tangents to the outer circle and the inner circle respectively. If PA is 10 centimeter, find the length of the PB up to one place of decimal. बहुत ही इजी। देखो बहुत ध्यान से आपको क्या क्या दे रखा है। दो कंसेंट्रिक circles हैं, पहले की एक की रेडियस चार है और दूसरी की छह है। That means बड़े वाले सर्कल की रेडियस सिक्स है, छोटे वाले सर्कल की रेडियस फोर है। ठीक है, क्या कहता है? एंड पी ए दे रखा है टेन, that means ये दे रखा है आपको टेन। अब क्योंकि ये बड़े सर्कल पे टेंजेंट है तो ये नाइनटी होगा। अब इस वाले ट्रायंगल में आप लगाओ Pythagoras theorem, that is OAP triangle की बात करते हैं। ओएपी ट्रायंगल में जब हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएँगे तो आपका जो ओपी स्क्वायर आएगा वो आ जाएगा कितना? OA square plus of AP, AP square, that means six square plus of hundred. देखिए ये बनेगा ना आपका, check this out, six square plus of hundred है ना, कितना बन जाएगा ये? Square root of one thirty six OP. अब आप इसी को यूज करो इस वाले ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम के लिए, क्योंकि ये वाला आपने ऑलरेडी रूट वन थर्टी सिक्स निकाल दिया है।
तो अब आप पाइथागोरस थ्योरम इसमें यूज कर लीजिए। तो अब हम चूज करेंगे ट्राइंगल OPB। OPB triangle में जब हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आपका OP square is equal to OB square plus of PB square है। That means यहां से आपका जो PB square आएगा वो आएगा OP square, that means 136 minus of OB square, that means कितना बन जाएगा ये 4 स्क्वायर, that means 120। तो यहां से आपका जो PB आएगा वो आएगा 120, रूट 120। अब क्योंकि 1 डेसिमल प्लेस तक बताना है तो 121 11, 121 का स्क्वायर रूट होता है 11 का, ठीक है, है ना, 11 का, अ, 121 का स्क्वायर रूट होता है 11, सॉरी 121 स्क्वायर रूट होता है 11, तो वन-, रूट 120 अप्रोक्सीमेट कितना हो जाएगा 10.9 सेंटीमीटर, और यही आपका आंसर है। हो गया, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोनों ट्राइंगल्स में पाइथागोरस थ्योरम यूज करनी है, that's it, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है in the given figure a circle with the centre O is inscribed in a quadrilateral ABCD such that it touches the side BC, AB, AD and CD at point P, Q, R and S respectively. If AB is 29 centimeter, AD is 23, angle B is 90 degree and DS is 5 centimeter, then find the radius of the circle. Circle की रेडियस आपसे पूछी गई है, ठीक है। चलो बहुत ही इजी, बहुत ही आसान। जो जो साइड्स आपको दी हैं आप उनको पहले मार्क कर लो। आपको दे रखा है AB 29, AB कहाँ है बेटा? ये दे रखा है आपको 29, ठीक है। AD दे रखा है कितना? 23, एंगल B 90 दे रखा है, DS कितना दे रखा है? 5, DS कितना दे रखा है? 5 सेंटीमीटर। बेटा जब DS 5 दे रखा है तो DR कितना हो जाएगा? 5 हो जाएगा ना, क्योंकि टेंजेंट ही तो है ये भाई। D पॉइंट से DR और DS दोनों टेंजेंट हैं। किसी एक्सटीरियर पॉइंट से सर्कल पे जो दो टेंजेंट बनते हैं दोनों की लेंथ इक्वल होती है। जब ये 5 और ये बन जाएगा कितना? 23 माइनस 5, देखिए यानी कि ये कितना बन गया है आपका 18। जब ये 18 बन गया तो ये कितना बन जाएगा? 18। भाई ये भी तो एक्सटीरियर पॉइंट से टेंजेंट है, और जब ये 18 बन गया बेटा, ये पूरा 29 है, तो ये कितना आ जाएगा? 29 माइनस 18, that means 11। देखो अब बहुत ध्यान से सुनना, ये एंगल 90 ऑलरेडी गिवन है, ये एंगल 90 होगा क्योंकि पॉइंट ऑफ कांटेक्ट से सर्कल से लाइन ज्वाइन हो रही है रेडियस, और क्योंकि ये भी एंगल 90 होगा क्योंकि पॉइंट ऑफ कांटेक्ट से सर्कल के सेंटर से लाइन ज्वाइन हो रही है। किसी क्वाड्रिलेटरल के तीन एंगल्स अगर 90 डिग्री हैं है ना। तो ऑब्वियसली चौथा एंगल तो 90 होगा ही होगा। अब दूसरी खास बात, ये एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल है, अब ये रेक्टेंगल भी हो सकता है, स्क्वायर भी हो सकता है, लेकिन ये स्क्वायर होगा। क्यों होगा स्क्वायर, यहां देखना, ये साइड और ये साइड इक्वल है, ये साइड और ये साइड इक्वल है। अगर ये रेक्टेंगल है तो ये साइड और ये साइड इक्वल होगी, that means ये अगर आर है तो ये भी आर होगी, क्योंकि ये आर है, ये आर है, ये आर है, तो ये भी आर हो जाएगी, तो ये एक स्क्वायर बन जाएगा। जब ये स्क्वायर बन जाएगा तो रेडियस ऑफ द सर्कल कितना आ जाएगा, जो ये होगा, that means 11। तो यहां से आर जो आ रहा है वो कितना आ रहा है, 11 सेंटीमीटर। ये सारे Questions इतने इजी हैं कि आप उनको सिंपली डायग्राम में ही कर सकते हो, कुछ अलग से लिखने की जरूरत ही नहीं पड़ रही है। साइड्स ऑलरेडी प्रोवाइडेड हैं और टेंजेंट की प्रॉपर्टी से एक्सटीरियर पॉइंट से जो दो टेंजेंट बनते हैं दोनों की लेंथ इक्वल होती है। तो क्योंकि ये 5 था तो आपका जो डी आर होगा, क्योंकि आपका जो 5 था तो जो D S equals to D R जो होगा वो हो जाएगा 5 सेंटीमीटर टेंजेंट की प्रॉपर्टी से, और आपका जो ए आर हो जाएगा वो हो जाएगा 23 माइनस 5, that means 18 centimetre. और आपका जो ए, ए क्यू होगा वो होगा ए आर के equal, that means 18 centimetre, simple tangent की प्रॉपर्टी। और आपका जो बी क्यू होगा वो हो जाएगा 29 माइनस 18, that means 11 centimetre. क्योंकि पी बी क्यू ओ एक स्क्वायर होगा because उसके चारों एंगल्स 90 हैं, साथ साथ उसकी एडजेसेंट साइड्स भी इक्वल हैं, ऑपोजिट तो है ही हैं इक्वल, एडजेसेंट साइड्स भी इक्वल होंगी, इसी वजह से ये एक स्क्वायर बन जाएगा और स्क्वायर की प्रॉपर्टी से इसकी रेडियस भी वही आ जाएगी 11 सेंटीमीटर, तो आर इसका 11 सेंटीमीटर आ जाएगा। ठीक है, समझ आ गया सबको? चलो आगे बढ़ते हैं इसी के साथ साथ। ये क्वेश्चन मैं होमवर्क के लिए दे रही हूँ आप लोगों को, ठीक है। Just try this question and write down your answer in the comments box. I will reply you there कि आपका आंसर सही है या नहीं सही। Take the screenshot of this. इसमें थोड़ा एंगल का कॉन्सेप्ट यूज होगा, तो मैं आपको बता देती हूँ कि ये वाला एंगल और यहाँ से जो लाइन ड्रॉ करोगे वो 90 90 होंगे। ये आपका 50 है, क्वाड्रिलेटरल के एंगल सम प्रॉपर्टी लगाओ, सेंटर वाला एंगल निकाल देना, फिर इस ट्राइंगल में एंगल सम प्रॉपर्टी लगा देना। ठीक है, आंसर इसका कमेंट्स में आपको करना है। चलो तो इसी के साथ साथ हम आज का सेशन खत्म करते हैं। I hope you guys enjoy today's session. Do not forget to download the Embibe app. ये ऐप कंप्लीटली फ्री एक्सेसिबल है टू ऑल द स्टूडेंट्स। इस ऐप पे आपके पढ़ने के लिए बहुत सारा फ्री मटेरियल है, जिस मटेरियल को आप कंप्लीटली फ्री एक्सेस कर सकते हो। बहुत सारी बुक्स, उनके सोल्यूशन, साथ साथ आप वहाँ टेस्ट भी दे सकते हैं, साथ साथ अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है बच्चा।
Telegram चैनल ज्वाइन कर लो क्यूआर कोड को स्कैन करके, या फिर इस लिंक से। Telegram चैनल से आपका कोई भी सेशन मिस नहीं होगा, आपको सारे सेशंस की अपडेट मिलती रहेगी, ठीक है। चलो आज का सेशन खत्म करते हैं। I hope you guys enjoy today session. Do not forget to like the session and subscribe the channel. दोस्तों के साथ भी शेयर करो। फिर मिलेंगे एक और अमेजिंग सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, घर में सेफ रहो। Bye bye everybody, take care, stay safe and keep imbibing.
Keep imbibing. We believe in you.